हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज मैं आप सबके लिए एक और नया और बेहद खूबसूरत neck design लेके आई हूँ, जिसे हम Fabric Patti और Pearls के साथ रेडी करेंगे। ये डिज़ाइन आप सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए हम अपना डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ना हम अपना नेक ही कट करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये बुकरम ली है, जिसे ऐसे मैंने डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हम इस पे ना अपने नेक की चौड़ाई को मार्क करेंगे। तो चौड़ाई मैं यहाँ पे ना इसकी तीन इंच ले रही हूँ। टोटल नेक की चौड़ाई हमारे पास छः इंच आ जाएगी। तो तीन इंच को ना हमने ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो अब हमें नेक की गहराई को मार्क करना है। तो नेक की गहराई ना मैं यहाँ पे साढ़े चार इंच मार्क करूँगी। तो साढ़े चार इंच को भी ना हमने ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो अब हम इस डायमेंशन के अंदर ना अपना राउंड नेक ड्रॉ करेंगे, शॉर्ट राउंड नेक। तो ऐसे हमने अपना ना राउंड नेक ड्रॉ कर लेना है इसमें। अब हमें ना बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम लेनी है, वो हम एक एक इंच लेंगे इंची टेप से नाप करके इस तरीके से। तो अब हम अपनी ये वाली मार्किंग को ना ऐसे मिला लेंगे। तो नेक हमारा ड्रॉ हो चुका है। अब हमने ना इसके बाहर से ना गैप लेना है डेढ़ इंच का। ज़्यादा गैप नहीं लेना, सिर्फ डेढ़ इंच का ही लेना है। उसे भी ना हमने इंची टेप के साथ ऐसे नाप करके लेना है, बिल्कुल बराबर आना चाहिए। तो ऐसे हमने डेढ़ डेढ़ इंच को भी ना नेक के साथ साथ मार्क कर लेना है। तो अब हम अपनी ये वाली मार्किंग को भी ऐसे मिला लेंगे। तो अब हमें ना बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम लेनी है पौना पौना इंच, तो वो हम ऐसे ही फ्री हैंड के साथ मार्क कर लेंगे। तो नेक हमारे ऐसे मार्क हो चुके हैं। अब हम इसे अपनी मार्किंग के बिल्कुल साथ साथ कट कर लेते हैं। तो बड़े वाले नेक को हमने ऐसे कट कर लिया है। अब हमने गैप वाले पैटर्न को कट कर लेना है। तो छोटे वाले नेक को भी हमने ऐसे ही कट कर लेना है। तो नेक हमने सारे कट कर लिए हैं। ये हमारा शॉर्ट राउंड नेक आ गया, जो हमारा मेन नेक है। और ये हमारा गैप वाला पैटर्न है, इसे हमने फेंकना नहीं है, साइड में रख लेना है। और ये हमारा बड़े वाला नेक आ जाएगा ऐसे गैप के साथ। अब हमें ना सबसे पहले बड़े वाले नेक को एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट करके कुर्ती पे रेडी कर लेना है। तो ऐसे बड़े वाले नेक को मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट भी कर लिया और इसे ऐसे साइड से फोल्ड भी कर लिया है। अब हम इसे ना अपनी कुर्ती पे रख के रेडी कर लेते हैं। तो कुर्ती को खोल के सीधा करके रखेंगे और नेक को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। सेंटर में एक रफ स्टिच लगाएंगे और उसके बाद बुकरम के किनारे किनारे सिलाई। तो बहुत सारे नेक मैं आपको ऐसे पलटने बताती रहती हूँ, तो इसे भी हम जल्दी से ऐसे ही पलट लेंगे।
तो बुकरम के साथ साथ हमने सिलाई भी लगा ली है। अब हम बीच वाले फैब्रिक को कट कर लेते हैं। तो बीच वाले फैब्रिक को भी हमने ऐसे कट कर लिया है। अब हम इसमें छोटे छोटे कट्स भी लगा लेंगे। तो कट्स भी हमने लगा लिए हैं। अब हम इस नेक को ना पलट लेंगे ऐसे। अंदर की तरफ पलट के ना हमने इसे प्रेस कर लेना है। तो ऐसे बड़े वाले नेक को ना हमने कुर्ती के ऊपर रेडी कर लिया है प्रेस के साथ। तो अब हम ना इसके बीच वाला यानी कि गैप वाले पैटर्न को रेडी कर लेते हैं। तो ये जो हमने गैप वाला पैटर्न कट किया था ना, इसे हमने पेपर के ऊपर ना ऐसे खोल के रख लेना है ऐसे, और इसके अंदर और बाहर ना बिल्कुल इसके बराबर बराबर हम मार्क कर लेंगे। तो मार्किंग हमने ऐसे कर ली है। अब हम बुकरम वाले पैटर्न को ना यहाँ से हटा देंगे। तो गैप वाले पैटर्न को ना हमने ऐसे पेपर के ऊपर मार्क कर लिया है। अब हमने ना इसके अंदर Fabric Patti स्टिच करनी है, तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो सेम कुर्ती वाले फैब्रिक से ये मैंने पट्टी कट की है। ये पट्टी मैंने दो इंच चौड़ी ली है और लंबाई में हमें थोड़ी ज़्यादा लेनी है क्योंकि हमें इससे छोटी छोटी पट्टियाँ कट करनी है। अब हम इस पट्टी को ना ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे यहाँ से ना ऐसे, और पहले ऊपर की तरफ ऐसे सिलाई लगाएंगे और फिर यहाँ पे ऐसे सिलाई लगा लेंगे। तो ये पट्टी ना हमारी लगभग आधा इंच चौड़ी रेडी होगी। तो पट्टी पे हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इस पट्टी को ना पलट लेते हैं। तो बंद वाली साइड से ना हमने थोड़ा सा इसे ऐसे अंदर की तरफ करना है और फिर किसी भी सिलाई या पिन की मदद से ना आप इसे पलट लीजिए। ये खुली पट्टी है, आसानी से पलटी जाएगी। फ्रेंड्स, मेरी कोशिश रहती है कि मैं बहुत ही इजी टिप्स के साथ आपको ये डिज़ाइन बनाने बताऊं ताकि जो बिगनर्स हैं ना उनके लिए भी ये डिज़ाइन बनाने आसान हो। ऐसे ही हमने सारी पट्टी को पलट के ना इस सिलाई को ना हमने बिल्कुल सेंटर में ले आना है इसके ऐसे, और इसे प्रेस कर लेंगे अच्छे से। तो ऐसे ही ना मैंने दो बड़ी बड़ी पट्टियाँ ना रेडी कर ली हैं और इन्हें प्रेस के साथ अच्छे से बिठा भी लिया है इस सिलाई को बिल्कुल सेंटर में लाते हुए। अब हमने ना इससे छोटी छोटी पट्टियाँ कट करनी है तीन तीन इंच की। बस इन्हीं के बराबर ना हमें सारे पीसेस कट कर लेने हैं पट्टियों से। तो सारी पट्टियों से ना हमने ऐसे पीसेस कट कर लिए हैं। अब हमें ना इन्हें सेंटर से स्टिच करना है सुई धागे के साथ ऐसे। इसका ना हमने बो बना लेना है पहले से ही। सुई धागे के साथ ऐसे टांका लगाएंगे बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से। तो ऐसे हमने टांका लगा लिया। अब हम इस धागे को ना ऐसे खींच देंगे और इसका बो बना लेंगे। अब हमने ना इसी धागे के साथ ना इसे रैप कर देना है यहाँ से। थोड़ा सा धागा रैप करने के बाद ना हमें इसी सुई धागे के साथ ना यहाँ पे एक पर्ल स्टिच कर लेना है ऐसे। बिल्कुल इसके सेंटर में ना हमने ये वाला पर्ल ऐसे स्टिच कर देना है अपने टांके के ऊपर। तो ऐसे हमारी ये पट्टी रेडी हो गई है पर्ल के साथ। तो ऐसे ही हमने अपनी सारी पट्टियों को रेडी कर लेना है।
तो सारी पट्टियों को ना हमने इस तरीके से रेडी कर लिया है और इनके ऊपर ना ऐसे पर्ल भी स्टिच कर लिए हैं। अब हम इन पट्टियों को ना अपनी मार्किंग के बिल्कुल सेंटर में रखेंगे, ऐसे ऐसे रखेंगे पट्टियों को और अपनी मार्किंग के बिल्कुल ऊपर ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो पट्टियों के बीच में हमने कोई भी गैप नहीं लेना है, बिल्कुल साथ साथ करके रखेंगे ऐसे पट्टियों को। और पहले बाहर वाली मार्किंग के ऊपर सिलाई लगाएंगे, फिर अंदर वाली। एकदम नए तरीके से हम ये neck design बना रहे हैं। तो मेरे ऐसे ही डिज़ाइंस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें और साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आप मेरे Facebook पेज पे नए हैं तो मेरे पेज को फॉलो कर लीजिए, मैं हर रोज़ एक नया डिज़ाइन उस पर डालती हूँ। तो सारी पट्टियाँ हमने ऐसे स्टिच कर ली हैं बाहर वाली सिलाई लगाते हुए। अब हमें ना अपनी मार्किंग के ऊपर ना अंदर वाली तरफ भी सिलाई लगानी है। बस ऐसे ही ना हमने पट्टियों को अपनी मार्किंग के ऊपर रखते जाना और सिलाई लगाते जाना है। तो इन पट्टियों पे ना हमने दोनों तरफ सिलाई लगा ली है। अब हमने ना बाहर से एक्स्ट्रा पेपर और एक्स्ट्रा पट्टियों को ना ट्रिम कर लेना है। अपनी सिलाई के साथ आधे आधे इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे और बाकी सारी पट्टियों को ना बाहर से ट्रिम कर देंगे। तो ऐसे हमने अपने पैटर्न को ना ट्रिम कर दिया है बाहर से। अब हमने ना इस पैटर्न को अपनी कुर्ती के साथ स्टिच करना है। तो पैटर्न को ऐसे रखेंगे और कुर्ती वाले नेक को ना इसके ऊपर सेट करके रखेंगे ऐसे। अपनी सिलाई के ऊपर हमारा ये नेक आना चाहिए और यहाँ पे हमने टॉप स्टिच लगानी है बिल्कुल नेक के किनारे किनारे पे। तो पैटर्न को ना हमने ऐसे अपनी कुर्ती के साथ स्टिच कर लिया है। अब हमने ना इसके बीच वाले पेपर को भी ना यहाँ से कट कर देना है। अंदर वाली सिलाई के भी साथ ना हमने आधे आधे इंच का ही मार्जिन लेना है और बाकी सारे पेपर को हमने यहाँ से ट्रिम कर लेना है। तो पेपर को हमने ऐसे बीच में से कट कर दिया है। अब हमने ना इसके ऊपर छोटे वाला नेक रेडी करना है जो हमने बुकरम के ऊपर कट किया था। तो छोटे वाले नेक को ना मैंने सेम कुर्ती वाले फैब्रिक के ऊपर ही पेस्ट किया है और इसे साइड से ऐसे फोल्ड भी कर लिया है। अब हमने ना इसके जितना ही एक और फैब्रिक लेना है, बिल्कुल इसके जितना ही लंबा और इसके जितना ही चौड़ा। ये नीचे वाले फैब्रिक को हमने सीधा करके रखना है और नेक को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखना है। अब हमें ना बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है। तो सिलाई हमारी लग चुकी है। अब हम बीच वाले फैब्रिक को कट कर लेते हैं सिलाई के साथ आधे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए।
अब हमें यहाँ पे ना छोटे छोटे कट्स भी लगा लेने हैं। तो कट्स भी हमारे सारे लग चुके हैं। अब हम इस नेक को ना पलट लेंगे ऐसे। तो नेक को पलट के ना हमने यहाँ से ना इसे प्रेस करके अच्छे से बिठा लेना है। यहाँ पे कोई भी सिलाई हमें नहीं लगानी है। और ये वाले मार्जिन को भी ना हमने बुकरम के बिल्कुल साथ साथ ना अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड कर लेना है, ऐसे बिल्कुल बुकरम के बराबर बराबर ऐसे फोल्ड करके ना इसे प्रेस कर लेना है। तो ऐसे छोटे वाले नेक को भी ना हमने प्रेस करके रेडी कर लिया है और इसके मार्जिन को भी ना हमने अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड कर लिया है। अब हम इस नेक को ना अपनी कुर्ती के साथ स्टिच करेंगे। तो नेक को ना ऐसे खोल के रखेंगे और ये पट्टियों वाले पैटर्न को ना इसके अंदर ऐसे दबाते हुए ऊपर की तरफ ना हमें किनारी की सिलाई लगा लेनी है। ये सिलाई ना आप धीरे धीरे आराम से लगाएं फिनिशिंग के साथ। तो ऐसे हमने ऊपर की तरफ छोटे वाले नेक को स्टिच भी कर लिया है और ये neck design हमारा ऐसे रेडी हो गया है। अब हमने ना पीछे से पेपर को निकाल देना है। तो जहाँ पे सिलाई लगी होती है ना वहाँ से पेपर बहुत ही आसानी से निकल जाता है। ये देखिए, बस ऐसे ही ना हमने सारे पेपर को पीछे से निकाल लेना है। तो ये देखिए पीछे से हमने पेपर को भी निकाल दिया है और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये neck design बन के रेडी हुआ है। तो आप भी ये वाला neck design अपनी कुर्ती पे ज़रूर ट्राई करें। डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe भी ज़रूर कीजिए, साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.